इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी लेविपिल XR 500 tablet epilepsy में दौरे यानि की FITS के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली एक anti-epileptic दवा है इसे अकेले या अन्य दवाओं के साथ इस्तिमाल किया जा सकता है जब तक आप इसे लेना खाय ले सकते हैं लेकिन सबसे अधिक लाब प्राप्त करने के लिए हर दिन इसे एक ही समय पर लेने की कोशिश करें डोज आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी आपका डॉक्टर आपके लिए सही खुराक की सलाह देगा आमतोर पर लंबी अवधी के इ हिसूस होने लगा है तब भी डॉक्टर की सलाह अनुसार इसका सेवन जारी रखना चाहिए अगर आप खुराक रोक देते हैं या लेना भूल जाते हैं तो आपको और अधिक खराब दौरे आ सकते हैं इस दवा के कुछ आम side effect में चक्कर आना, सिर्दर्द, संक्रमन, जलन, बंदनाक, नींदाना, व्यवहार में बदलाव, आकरामक व्यवहार और भूक में कमी शामिल हैं पहले कुछ सप्ताह के दौरान side effect होना सामान्य है और आमतोर पर आपके शरीर को इसकी आदत लगने के बाद यह कम हो जाते हैं इनमें से अधिकांच side effect के लिए किसी भी चिक आप बदलाव आ रहा हो तो अपने डॉक्टर से बात करें इसे लेने से पहले अगर आपको किड्नी से संबंधित कोई समस्या, डिप्रेशन है या आत्महत्या के ख्याल आते हैं या आप गर्भवती हैं, गर्ब धारन करने की योजना बना रही हैं या या स्तनपान करा रह तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए, इस दवा का सेवन करते समय आपका डॉक्टर आपकी किड्नी कारिक्षमता की निगरानी करने के लिए नियमित बलड टेस्ट कराने की सलाह दे सकता है, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अग अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद